बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जी तो व्यूअर्स, आज हम बहुत ही स्पेशल विंटर की एक रेसिपी लेके आए हैं आपके लिए, बकरे के पाए। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बकरे के पाए। चले तो इसको स्टार्ट करते हैं। मैं इनको प्रेशर कुकर में बना रही हूँ। हमने प्रेशर कुकर में तकरीबन एक कप ऑयल का डाल देना है। प्रेशर कुकर में थोड़ी जल्दी हो जाती है, इसलिए मैं इनको प्रेशर कुकर में बना रही हूँ। एक कप ऑयल का हमने इसमें डाला है। ऑयल को गर्म करने के लिए हमने रख दिया है। अब हमने दो बड़े साइज़ की प्याज ली हैं, इनको हमने मोटा मोटा चॉप करके ऑयल में डाल देना है। ये देखें, दो बड़े साइज़ की हमने प्याज ली थी। अब इसको हम फ्राई करेंगे प्याज को। देखें हमारे प्याज का कलर थोड़ा थोड़ा चेंज हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन, जो हमने बारीक चॉप करके रख लिया। लहसुन भी आप लोग कोशिश करें कि इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डालें, ताकि जो मटन की स्मेल होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। बकरे की एक स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाती है। अब प्याज को और लहसुन को हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये मेरी अम्मी की रेसिपी है। आज मैंने अम्मी की रेसिपी को फॉलो किया और सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। बहुत ज़बरदस्त मेरी अम्मी पाए बनाती हैं, तो उनकी रेसिपी से ही आज मैं पाए बना रही हूँ। ये विंटर स्पेशल हैं, यकीन करें बहुत मज़े के बनते हैं। आप लोग बनाएं इसको, नाश्ते में लें आप, लंच में, डिनर में। ये हमने दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, वो हमने काट के इसमें डाल दिए हैं। दो प्याज हमने लिए थे बड़े साइज़ के और दो ही बड़े साइज़ के हमने टमाटर लिए हैं। अब इसमें हम मसाले डाल देंगे। हमने कुटी हुई लाल मिर्च दो चाय के चम्मच लिए हैं। इसमें सब मसाले मिक्स होते हैं, हल्दी वगैरह सब, मतलब मसाले मिक्स वाली हमने मिर्चें ली हैं। और नमक एक चाय के चम्मच, ये ज़ीरा हमने लिया है, गरम मसाला ज़ीरा आधी चाय के चम्मच, ये पाया मसाला हमने लिया है। ये आप लोग के लिए ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप लोग जस्ट बेसिक्स मसालों के साथ भी इसको बना सकते हैं।
यकीन करें बहुत अच्छे बनते हैं, आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम मसाले को अच्छे से भूनेंगे। आधा कप हमने इसमें पानी का ऐड किया है ताकि टमाटर और प्याज अच्छे से गल जाएं। मसाला जितना अच्छा भुना हुआ होगा उतना अच्छा शोरबा होगा। जो बकरे के पाए होते हैं वो हमेशा शोरबे वाले ही मज़ा करते हैं। आप लोग इनको नान के साथ भी खा सकते हैं, चपाती के साथ भी। नान के साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। मसाले को आपने बहुत अच्छा भूनना है। देखें अच्छे से हमारे मसाले की बुनाई तकरीबन हो चुकी है। अब इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए मज़ीद भूनेंगे। उसके बाद हमने पाए लिए हैं, इनको हमने साफ़ करके अच्छे से धो के अब इसमें डाल देना है। इसी मसाले के अंदर हमने पाए डाल देने हैं। बोटी का साइज़ थोड़ा छोटा ही रखें तो ठीक है। देखें अब पाए की हमने बुनाई करनी है तकरीबन 10 मिनट के लिए या 20 मिनट के लिए आप लोगों ने इसको भूनना है बहुत ही अच्छे से, ताकि सारे मसाले इसके अंदर जज्ब हो जाएं और इसका एक अपना जो फ्लेवर होता है वो आ जाए। जी तो व्यूअर्स देख सकते हैं ऑलमोस्ट डन हो चुकी है हमारी बुनाई पायों की। अब हम इसमें तकरीबन इसको दो से तीन मिनट के लिए और हम इसकी भुनाई करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त ये होते हैं, आप लोग बना के नहीं खाएँ, यकीन करें इसका सूप भी बहुत अच्छा है। सर्दी को बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं ये खाएं आप लोग। इससे प्रोटीन इन्हेंस होती है, इम्यून सिस्टम इन्हेंस होता है आपका, स्ट्रॉन्ग होता है। आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को घर में ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छा आपको टेस्ट मिलेगा। इसमें अब हरी मिर्चें हम शामिल कर देंगे, दो से तीन मोटी मोटी हमने काट ली हैं। हरी मिर्चें शामिल करने के बाद फिर इसको थोड़ी देर भूनेंगे। देखें आप लोग कितना इसका अच्छी से बुनाई हो चुकी है और साइडों से इसका ऑयल भी है वो निकलना शुरू हो चुका है।
अब हम इसमें तकरीबन दो लीटर पानी का ऐड कर देंगे ताकि पाए अच्छे से गल जाएं और हमें जितना शोरबा चाहिए होगा फिर हम वो उतना निकाल लेंगे। दो लीटर हमने इसमें पानी शामिल कर दिया है। उसके बाद हम प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे। तकरीबन आधे घंटे का हमने टाइम लगाया। आधे घंटे में ये बकरे के पाए आराम से गल जाते हैं प्रेशर कुकर में। तो चलें हम अपना कुकर बंद कर देते हैं। आधे घंटे का टाइम हमने इसमें लगा दिया है। अब आधा घंटा हो गया है। चलें हमने कुकर को खोल लिया है। प्रेशर कुकर को खोलने के बाद देखें पाए कितने अच्छे से गल चुके हैं। बिल्कुल ये इसका जो बोटी है वो हड्डी से अलग होना शुरू हो गई है। इसका मतलब ये होता है कि पाए गल चुके हैं। इनको आप डिश आउट करते हैं। इनकी फ़ाइनल लुक आप देखें, मैंने गर्मा गर्म ही डाल दी है। थोड़ी देर इनको रखा रखे करें आप, उसके बाद फिर डालें तो ज़्यादा अच्छी इसके ऊपर तरी सी आ जाती है ऑयल की। हरा धनिया और सब्ज़ मिर्चें हमने इसको डाल के डेकोरेट कर दिया है। बहुत ही मज़े के बने थे, यकीन करें इनकी खुशबू पूरे मोहल्ले में जाएगी आप लोग अगर ये बनाएंगे इस रेसिपी से तो। आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएं और चलें तो आप लोग फिर इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक दीजिएगा कि ये कैसे बने थे। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।